नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं VK TULL channel Vishnu ji के साथ। दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक सिंपल से बिजनेस के बारे में। जी हाँ मेरे दोस्त, आप उसको आसान तरीके से कर सकते हैं दोस्त। और सबसे खास बात यह है कि अगर आप उसको करना चाहते हैं तभी करें, नहीं करना चाहते हैं तो कोई ज़बरदस्ती वाली बात नहीं है, लेकिन ये मेरा काम है आपको आइडिया देना। दोस्त इस बिजनेस में सर्दी के मौसम से रिलेटेड आप चाहें तो सर्दी के मौसम अभी जो चल रहा है इसी में शुरू करके पैसे कमा सकते हैं। और दोस्तों इसका ये ऐसा ये बिजनेस है कि दोस्तों आपके दुकान पे भीड़ ही भीड़ लगेगा। ऐसा छोटा सा ये छोटा सा बिजनेस है, आपके दुकान पे इतना भीड़ लगेगा दोस्त, आपको सामान बेचते बेचते आप थक जाएंगे। लेकिन इसके कुछ तरीके हैं और सबसे पहले मैं ये बताता हूँ कि आपको कौन सा बिजनेस करना है और उसको भीड़ लगाने के, ग्राहक इकट्ठा करने के कौन से तरीके हैं। दोस्त आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए होइएगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो बिजनेस है ये समझ लीजिए कि ये सर्दी में टकाटक चलने वाला है। दोस्तों अब अब मैं बता ही देता हूँ कि ये बिजनेस कौन सा है। दोस्तों ये है चिकन का बिजनेस। अगर आप चिकन बनाते हैं या चिकन बेचते हैं, जी हाँ मेरे दोस्त, अगर मुर्गा का मीट आप बनाते हैं या मुर्गा का मीट बेचते हैं, दोस्तों ये जो बिजनेस है ये ठंडी में बहुत ज़्यादा चलता है, ये सबसे ज़्यादा चलता है चिकन का बिजनेस। अगर आप चिकन बनाते हैं तो भी आपका अगर एक छोटा सा अगर दुकान भी कर लेंगे, लिट्टी और लिट्टी और गोश्त या मीट अगर आप बेचते हैं तो भी आपका अच्छा खासा कमाई हो जाएगा सर्दी के मौसम में। दोस्त अगर आप गांव में रहते हैं तो ये आपके लिए थोड़ा बाजार में रहना, मतलब बाजार में दुकान करना आवश्यकता पड़ेगा। लेकिन अगर आप शहर में रहते हैं तो शहर का समझ लीजिए कि कहीं भी रोड पे, रोड के बगल में एक घंटा दो घंटा चाहें तो किसी किनारे जगह पे दुकान लगा सकते हैं। जैसे या रोड पे नहीं, आपको रोड पे नहीं लगाना है, शहर में, शहर के रूल के नियम के अनुसार बाजार में या कहीं साइड में जहाँ दुकान लगाया जाता है वहाँ लगा सकते हैं। रोड पे आपको नहीं लगाना है। मैं मेरे कहने का तात्पर्य, रोड के किनारे अगर जगह है, अगर उचित जगह है तो आप लगा सकते हैं, वरना अगर वहाँ लगाना अगर आपको मना है, हिदायत है, या वहाँ कोई नगर पालिका का कानून चलता है तो आप वहाँ नहीं लगा सकते। लेकिन अगर जगह है, जैसे मान लीजिए गाँव में रोड के किनारे जगह होता है, छोटे मोटे रोड के किनारे जगह होता है, तो वहाँ आप चाहें तो दुकान लगा सकते हैं और लोग लगा भी लेते हैं क्योंकि लोगों का ही ज़मीन होता है। लेकिन शहर में ऐसा नहीं कर सकते। शहर में शहर का नियम और प्रोटोकॉल होता है तो उसको आपको पालन करके ही इस काम को करना चाहिए। लेकिन हम ज़्यादातर गांव में फोकस करते हैं तो गांव के लिए सबसे अच्छा ये तरीका है कि अगर आप बाजार बाजार के अगर किसी किनारे पे लगाते हैं तो सबसे अच्छा है कि ये जो दुकान है लिट्टी चाहे लिट्टी गोश्त बनाइए, लिट्टी मीट बनाइए या कुछ भी बनाइए, लेकिन इस ये जो बिजनेस है ये अच्छा खासा चलेगा। अगर आप इसको काट करके बेचते हैं, चिकन काट काटने वाले व्यक्ति हैं, या अगर काटना चाहते हैं, इसका बिजनेस करना चाहते हैं, काट करके बेचना चाहते हैं तो भी ठीक है। अगर आप थोक व्यापारी हैं, अगर मुर्गा जो होता है मुर्गा का थोक व्यापार करना चाहते हैं तो भी ये बिजनेस सर्दी में अच्छा खासा चलता है और ये होली तक चलता है। तो दोस्त ये था कुछ छोटा सा जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो आपसे मैं फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्त फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।